सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 30 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, अभी हाल ही में किस बैंक ने अपना पहला करेंसी चेस्ट स्थापित किया है? तो आंसर होगा बंधन बैंक ने। तो अभी बंधन बैंक ने पटना के दीदारगंज में अपना पहला करेंसी चेस्ट ये स्थापित किया है। बैंक के अनुसार इससे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से सभी ग्राहकों को फायदा होगा। ये करेंसी चेस्ट आम लोगों को, एमएसएमईज यानी कि माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को और छोटे व्यापारियों के लिए जरूरत पड़ने पर बैंक शाखाओं और एटीएम में करेंसी नोटों की आपूर्ति करने में मदद करेगा। पटना में दैनिक आधार पर यानी कि डेली बेसिस पर बहुत सारे नगद लेन देन होते हैं। ऐसे में करेंसी चेस्ट से बैंक शाखाओं को भी लाभ होगा। देखो बंधन बैंक की बात करें, हेडक्वार्टर इसका कोलकाता में है। एमडी सीईओ चंद्रशेखर घोष हैं। टैगलाइन होती है आपका भला सबकी भलाई। आपको याद है अभी Kotak Mahindra bank IT portal के साथ एकीकृत यानी कि इंटीग्रेट होने वाला पहला बैंक बना था। आईसीआईसीआई कैंपस पावर नाम से एक डिजिटल प्लेटफॉर्म इसने लॉन्च किया। और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो एक्सेलरेशन एग्रीगेटर इकोसिस्टम पर लाइव होने वाला ये पहला पब्लिक सेक्टर बैंक बना था। ध्यान रखना, ये बढ़ते आगे। चलो बताओ, अक्टूबर 2022 में फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? तो आंसर होगा भारत में। तो फीफा का वर्ल्ड कप ये पहली बार भारत में हो रहा है, तो प्रश्न तो इंपॉर्टेंट है। बात कर रहे हैं FIFA under 17 women's world cup 2022 की। कहाँ पे होगा? भारत में होगा। ये इसका सातवां संस्करण है। और आप जानते हो इसका शुभंकर क्या है? मैस्कॉट ईभा, जो कि एक एशियाई शेरनी है। अक्टूबर को शुरू होगा और 30 अक्टूबर तक ये चलेगा। इसका जो आखिरी वाला एडिशन है 2018 में हुआ था, वो किसने जीता था? स्पेन ने जीता था। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा अभी फीफा वर्ल्ड कप 2022 में होगा ये, कहाँ पे? कतर दोहा में होगा, जिसका ऑफिशियल स्पॉन्सर बना था बाईजूस। उसका मैस्कॉट शुभंकर कौन है? लाइब। और अगर बात करें फीफा वर्ल्ड कप 2026 वाला कहाँ पे होगा, तो तीन देशों में होगा, यूएस, मैक्सिको और कनाडा में। वैसे फीफा का हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और इसके अध्यक्ष कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो। और आप जानते हो अभी संतोष ट्रॉफी, संतोष ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल से ही है। अभी इसकी पिचहत्तरवीं एडिशन, सेवेंटी फिफ्थ नंबर का एडिशन, ये किसने जीता? केरल ने जीता है पश्चिम बंगाल को हरा करके। और आपको याद होगा नामची सिक्किम में एक फुटबॉल स्टेडियम बनाया जा रहा है, किस फुटबॉलर के नाम पे बनाया जा रहा है? तो बाईचुंग भूटिया के नाम पे। अभी आपको याद होगा रंजीत बजाज का नाम अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ की सलाहकार समिति का इनको अध्यक्ष बनाया गया था। और अभी पिछले महीने जो फीफा रैंकिंग आई थी उसमें भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम 104 नंबर पे है, टॉप पे ब्राज़ील है। भारतीय महिला फुटबॉल टीम में बात करेंगे तो 56 नंबर पर है और टॉप पे उसमें यूएस की टीम है। तो ये सब याद रखना, बढ़ते आगे। अब बताओ अभी किस राज्य ने मुख्यमंत्री सारथी योजना शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा झारखंड ने। तो अभी झारखंड सरकार ये राज्य के छात्रों को प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराने के लिए फ्री में कोचिंग देगी और उसी के लिए ये मुख्यमंत्री सारथी योजना शुरू करेगी। अच्छा, इसी से आपको याद आया होगा कुछ समय पहले दो राज्य और थे जिन्होंने भी ऐसा ही काम किया था। उनकी योजनाओं के नाम क्या है? एक तो उत्तर प्रदेश है जिसने वही छात्रों को, अपने राज्य के छात्रों को फ्री में कोचिंग देने के लिए एक योजना शुरू की थी। उस योजना का नाम है अभ्युदय योजना। और इसी तरह से राजस्थान ने भी शुरू किया था और उस योजना का नाम रखा था अनुप्रति योजना। अच्छा देखो, झारखंड के बारे में तो हम कई बार पढ़ चुके हैं। आज कुछ इंपॉर्टेंट योजनाओं को हम रिवाइज करते हैं। आपको याद है उज्ज्वला योजना ये कब शुरू होती है? 1 मई 2016 को। कहां से? बलिया यूपी से। उद्देश्य क्या है? एलपीजी गैस कनेक्शन देना। और अगर बात करें उज्ज्वला योजना 2.0 की तो ये शुरू होती है 10 अगस्त 2021 को महोबा यूपी से। इसका उद्देश्य है 1 करोड़ अतिरिक्त एलपीजी कनेक्शन करना। और अगर बात करें आयुष्मान भारत योजना की तो ये शुरू होती है 23 सितंबर 2018 को रांची झारखंड से। इसमें 5 लाख रुपए प्रति परिवार स्वास्थ्य बीमा दिया जाता है। और अगर आपसे पूछे ना, अभी Current Affairs का प्रश्न बता रहा हूं कि इस योजना में 100% परिवारों को शामिल करने वाला अभी जिला बना था कौन सा? जम्मू कश्मीर का सांबा जिला, वह याद रखना। और प्रधानमंत्री किसान योजना, किसान मतलब कृषक सम्मान निधि योजना, ये शुरू हुई थी 24 फरवरी 2019 को गोरखपुर यूपी से। किसानों को साल में 3 किस्तों में दो दो हजार रुपए करके टोटल 6000 रुपए दिए जाते हैं। और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना 22 जनवरी 2015 को ये शुरू होती है पानीपत हरियाणा से। सौभाग्य योजना की बात करेंगे 25 सितंबर 2017 को शुरू होती है ये, मतलब हो गया इसका सहज बिजली हर घर योजना। और अगर आपसे पूछे कि सौभाग्य योजना के तहत किस राज्य में विद्युतीकृत घरों की संख्या सबसे ज्यादा है तो आंसर होगा राजस्थान। ये 2022 का ही Current Affairs का प्रश्न है। और मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की बात करेंगे, ये शुरू होती है 19 फरवरी 2015 को राजस्थान के गंगानगर के सूरतगढ़ से। तो ये सब याद रखना आप, बढ़ते आगे। चलिए बताइए अभी हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला तंबाकू निरोधी बिल पेश किया? तो आंसर होगा न्यूजीलैंड। तो अभी न्यूजीलैंड ये दुनिया का पहला देश बन गया है जिस एक ऐसा कानून पेश किया है जो अगली पीढ़ी को कानूनी रूप से सिगरेट खरीदने से रोकेगा, क्योंकि सांसदों ने सिगरेट फार्मों के नियंत्रण को समाप्त करने का बीड़ा उठाया है। ये जो कानून है ये सिगरेट में निकोटीन की मात्रा को काफी कम कर देगा तंबाकू की दुकानों तक उनकी उपलब्धता को सीमित कर देगा और खरीदने वालों की उम्र बढ़ा देगा। आपको याद है हम एंटी टोबैको डे कब मनाते हैं? 31 मई को मनाते हैं। और अभी W H O World Health Organization ने किसे तंबाकू नियंत्रण के लिए पुरस्कृत किया था? तो आंसर होगा झारखंड को। अच्छा, न्यूजीलैंड की बात है तो न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री कौन है? जैसिंडा अर्डर्न है। आपको याद होगा अभी न्यूजीलैंड में ICC women's cricket world cup हुआ था 2022 में, जिसको ऑस्ट्रेलिया ने जीता था। अच्छा, यहाँ पे एक और मैं आपको न्यूज़ बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार सभी तंबाकू उत्पाद जिनका निर्माण, जिनका आयात या जिनकी पैकेजिंग 1 दिसंबर 2022 या उसके बाद होगी, उन पर एक नई फोटो के साथ एक नई स्वास्थ्य चेतावनी छपी होगी। क्या होगी चेतावनी? तंबाकू यानी कि दर्दनाक मौत। और 1 दिसंबर 2023 को या उसके बाद की जितनी भी पैकेजिंग होगी तंबाकुओं की, उस पर लिखा होगा तंबाकू सेवन यानी अकाल मृत्यु। तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी विश्व बाघ दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 29 जुलाई को। तो हर साल 29 जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे के रूप में मनाया जाता है। तो वैश्विक स्तर पर बाघों के संरक्षण व उनकी लुप्त प्राय हो रही प्रजाति को बचाने के लिए जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से ये दिन मनाया जाता है। थीम क्या है इस बार की? India launches project tiger to revive the tiger population. अच्छा, बाघों को बचाने के लिए भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ था? 1973 में। सबसे ज्यादा टाइगर मध्य प्रदेश में मिलेंगे 526, इसीलिए इसको टाइगर स्टेट भी कहते हैं। और टाइगर मैन ऑफ इंडिया हमारे कैलाश सांखला है, राजस्थान में रहते हैं ये। अच्छा, अभी तिरपनवा 53 नंबर का टाइगर रिजर्व कौन सा बना? गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व, ये है छत्तीसगढ़ का। और हमारे टाइगर की संख्या को डबल करने का लक्ष्य 2022 का है, लेकिन समय से पहले डबल कर लिया किसने? एक तो तमिलनाडु के सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व ने, और उससे पहले किया था उत्तर प्रदेश के पीलीभीत टाइगर रिजर्व ने, इसीलिए इनको टी एक्स टू अवार्ड मिला था। अब देखो, इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, आपको बताया जब भी इंपॉर्टेंट डे का क्वेश्चन आता है हर बार मैं आपको रिवाइज कराता हूँ, तो आज मैं आपको रिवाइज नहीं कराऊंगा और चिंता मत करो, आज आपको लिखने के लिए भी नहीं बोलेंगे, लेकिन दो तीन प्रश्न बस डे से रैंडमली मैं कुछ भी पूछता हूँ, आप बताना देखिए अगर आपको पता है तो। एक तो बताओ, अभी पहली बार किस्वाहिली भाषा दिवस हमने कब मनाया, और एक आप बताओ, क्या बताओगे, आ, ये बता दो अभी विश्व युवा कौशल दिवस, वर्ल्ड यूथ स्किल डे हमने कब मनाया था, ये दो बता दो बस, हम बढ़ते आगे। चलो बताओ, अभी भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद, इंग्लिश में बोलेंगे तो Indian Council for Cultural Relation के डिस्टिंग्विश्ड इंडोलॉजिस्ट फॉर 2021 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग को। तो अभी कनाडा के विद्वान जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग को भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के डिस्टिंग्विश्ड इंडोलॉजिस्ट फॉर 2021 पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये पुरस्कार उन्हें भारत के इतिहास और संस्कृति के अध्ययन में उनके उत्कृष्ट योगदान के सम्मान में दिया गया। ये पुरस्कार 2015 में स्थापित किया गया था और आईसीसीआर की स्थापना 1950 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने की थी। अच्छा, आपको याद है अन्ना कबाले दुबा के बारे में? नाम तो सुना ही होगा, केन्या की नर्स हैं ये, जिन्हें अभी 2022 में Esther Guardian global nursing award 2022 से सम्मानित किया गया था। और कौशिक राजशेखर के बारे में याद है, अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ा था, वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 मिला इन्हें। और सेसिल नदजेबेट, ये कमरून की एक्टिविस्ट है, अभी इनको 2022 के Wangari Maathai forest champion award से सम्मानित किया गया था। तो ये नाम भी ध्यान में रखना। बढ़ते आगे चलिए बताइए, 2024 पेरिस ओलंपिक के आधिकारिक नारे के रूप में किसका अनावरण किया गया? तो आंसर होगा गेम्स वाइड ओपन। तो 2024 के पेरिस ओलंपिक के आयोजकों ने 25 जुलाई 2022 को अपने आधिकारिक नारे के रूप में गेम्स वाइड ओपन का अनावरण किया। आपको बता दूं, पेरिस जो है ये पहले भी दो बार समर ओलंपिक को होस्ट कर चुका है, 1900 में और 1924 में। अब ये तीसरी बार कर रहा है 2024 में। देखो, ओलंपिक की बात है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि अभी टोक्यो ओलंपिक 2020 में जो हुआ था, समर ओलंपिक था, बत्तीसवां एडिशन था, उसमें टॉप पे यानी कि सबसे ज़्यादा मेडल जीते थे अमेरिका ने, तो अमेरिका टॉप पे था। भारत इसमें 48 नंबर पे था। भारत ने क्या-क्या जीता था? एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल। और पैरालंपिक की बात करेंगे तो टॉप पे चाइना था, भारत इसमें 24 नंबर पे था, मतलब 24वें स्थान पे था। टोटल 19 मेडल थे, पाँच जिसमें से गोल्ड थे। और अब जो होगा 2024 में, जो पेरिस फ्रांस में होगा, ये 33 नंबर का होगा। और उसके बाद जो 2028 में होगा वो लॉस एंजल्स में होगा, जो कि यूएस में है। और उसके बाद 2032 वाला ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा। ये तो हो गई समर ओलंपिक की बात। अभी विंटर ओलंपिक 2022 में हुए थे, बीजिंग ओलंपिक, उसमें टॉप पे नॉर्वे था और भारत, भारत ने तो एक भी मेडल नहीं जीता। और अगले वाले जो विंटर ओलंपिक होंगे वो 2026 में होंगे। भाई हर चार-चार साल में होते हैं ना, तो 2026 में होंगे विंटर ओलंपिक, वो कहाँ पे होंगे? वो इटली में होंगे। अच्छा, आपको ये पता है, अभी कल ही तो पढ़ा है हम लोगों ने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022, जो कि अभी अमेरिका में हुआ था, उसमें टॉप पे भी अमेरिका ये 33 मेडल के साथ, और भारत ने एक ही सिल्वर जीता है, एक ही मेडल है और वो भी सिल्वर है, नीरज चोपड़ा लेकर के आए, और इस तरह से भारत 33 नंबर पर है। अच्छा, यहाँ से भी दो इंपॉर्टेंट आपके Current Affairs के प्रश्न बनेंगे कि वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2025 वाला और 2023 वाला कहाँ पे होगा? तो 2025 वाला टोक्यो जापान में होगा और 2023 वाला होगा बुडापेस्ट में। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलो बताओ, अभी किस राज्य सरकार ने राज्य में महिलाओं के लिए एक वित्तीय संस्थान स्थापित करने के लिए तेलंगाना सरकार के साथ समझौता किया? तो आंसर होगा राजस्थान। तो अभी राजस्थान सरकार ने राजस्थान महिला निधि नाम से केवल महिला संचालित सहकारी बैंक स्थापित करने के लिए तेलंगाना सरकार के स्त्री निधि क्रेडिट सहकारी संघ के साथ समझौता किया, जहां पे राजस्थान ग्रामीण आजीविका विकास परिषद की महिलाओं को आसानी से लोन मिल सकेगा और ये उनके उद्यमों को समर्थन देकर ग्रामीण सशक्तिकरण को बढ़ावा देगा। देखो, राजस्थान के बारे में मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, जैसे कि इसकी कैपिटल क्या है, जयपुर है, जिसको पिंक सिटी बोलते हैं, और यहीं पे भारत का तो दूसरा और विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम भी बनेगा। अभी इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल भी किया गया था। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत है, और कलराज मिश्र यहाँ के गवर्नर हैं। लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि अभी इंटरनेशनल वुमेन्स डे हमने कब मनाया था? तो आंसर होगा 8 मार्च को। और नेशनल वुमेन डे कब मनाते हैं? जब रेडियो डे मनाते हैं, यानी कि 13 फरवरी को। चलो यूं बताओ, अभी महिला विधायकों के पहले राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया गया था? विधानसभा परिसर में, जिसका उद्घाटन हमारे पूर्व राष्ट्रपति जी रामनाथ कोविंद ने किया था। और बताओ, भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र कहाँ पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा केरल में। अच्छा, देश का पहला पूर्ण महिला स्वामित्व वाला एफ एल ओ औद्योगिक पार्क कहाँ पे स्थापित किया गया? हैदराबाद में। एफ एल ओ मानी फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन। और भारत की पहली आदिवासी और दूसरी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? द्रौपदी मुर्मू जी बनी है। इनके नाम याद रखना। बढ़ते आगे। चलो बताओ, जुलाई 2022 में किस फार्मूला वन ड्राइवर ने अपनी सेवानिवृत्ति यानी कि रिटायरमेंट की घोषणा कर दी? तो आंसर होगा सेबेस्टियन वेटेल। तो चार बार के विश्व चैंपियन है सेबेस्टियन वेटेल। इन्होंने 2022 के अंत में फार्मूला वन रेस से संन्यास की घोषणा कर दी है। उन्होंने 2010 में, 2011 में, 2012 में और 2013 में ये चैंपियनशिप जीती थी। आपको बता दूं, केवल लुइस हैमिल्टन और माइकल शूमाकर के पास उनसे ज़्यादा खिताब है। अच्छा देखो, 2022 में जितनी भी आपकी फार्मूला वन रेस हुई है तो उनका क्विज बना करके अपलोड कर दिया जा चुका है आपकी crack exam एप्लीकेशन में। तो वहां जाकर के इन सभी क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करते रहिए। यूं नहीं बोलूंगा प्रैक्टिस कर लो, मैं यूं कहूंगा प्रैक्टिस करते रहिए जब तक एग्जाम आपके क्लियर नहीं हो जाते हैं। और केवल इसी टॉपिक पे नहीं, अपनी crack exam एप्लीकेशन आप खोलोगे हर टॉपिक पे आपको क्विज मिल जाएगी 2022 की, चाहे अपॉइंटमेंट हो गया, चाहे 2022 में जितने भी जितने भी अवार्ड्स आपने पढ़े हैं, जो भी महिलाएं चर्चा में रही हैं, जो भी भारत में पहली बार या विश्व में पहली बार हुआ, मतलब हर टॉपिक का आपको क्विज मिल जाएगा। बुक हो गया, निधन हो गया, मिलिट्री एक्सरसाइज हो गई है, आप जो सोचोगे वो क्विज मिल जाएगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो प्रैक्टिस करना नहीं करना ये तो आपके ऊपर है। मैंने अपनी तरफ से यानी कि जो मेहनत मैं कर सकता था, मेरे साइड की मेहनत मैंने कर दी है, आपकी साइड की मेहनत बाकी है, इसलिए आपका रिजल्ट भी बाकी है। तो मेहनत करो, क्विज मिल जाएगी crack exam एप्लीकेशन पे, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और गाइज अगर मेहनत अच्छी लगती है ना, अगर आपको वाकई लगता है कि हाँ मैं मेहनत कर रहा हूँ, पूरे मेहनत से आप लोगों के लिए कंटेंट भी तैयार करता हूँ, उसके बाद क्विज भी बनाता हूँ, तो बहुत मेहनत लगती है डियर। तो प्लीज़ इसे सपोर्ट ज़रूर करें, इसे एक लाइक कर दिया करें वीडियोस को, और अपने दोस्तों के साथ में जो भी आपका स्टडी ग्रुप हो गया, चाहे व्हाट्सएप पे चाहे फेसबुक पे या जैसे भी, तो प्लीज़ इनको शेयर ज़रूर किया कीजिए। वीडियो के लिंक को एक बार शेयर ज़रूर करना। चलो एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूँ इसी बात पे, बताओ अभी Laureus sportsman of the year 2022 किसे चुना गया था? ये एक फार्मूला वन ड्राइवर है, हिंट मैंने आपको दे दिया, बताओ। बढ़ते आगे। चलो बताओ जुलाई 2022 को भारतीय नौसेना को किस स्वदेशी विमान वाहक की डिलीवरी मिली है? तो आंसर होगा विक्रांत। तो अभी कोचिन शिपयार्ड ने स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत को भारतीय नौसेना को सौंप दिया है। तो इस डिलीवरी के साथ ही भारत उन चुनिंदा देशों में शामिल हो गया जिनके पास जिनके पास स्वदेशी रूप से विमान वाहक पोत के डिजाइन और निर्माण की क्षमता है। विमान वाहक पोत क्या होते हैं? एक ऐसा पोत, एक ऐसा जहाज जिनके ऊपर एयरक्राफ्ट आप रख सकते हो, उसे ही कहते हैं विमान वाहक पोत। तो याद रखना इसे किसने बनाया? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया और ये शुरुआत में पश्चिमी नौसेना कमान के पास होगा। इसकी लंबाई चौड़ाई की बात करेंगे तो लंबाई इसकी कितनी है? 262 मीटर है। स्पीड है 28 समुद्री मील। और आपको बता दूं कि इसका जो नाम है भारत के पहले एयरक्राफ्ट आईएनएस विक्रांत के नाम पर रखा गया, जिसने 1971 के युद्ध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अच्छा मुझे बताओ भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक किसे बनाया गया था? जी अशोक कुमार को। और हमारे नौसेना प्रमुख नेवल चीफ कौन है? आर हरि कुमार है। और नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है। अच्छा आईएनएस ध्रुव के बारे में आपको पता है, ये भारत का पहला परमाणु मिसाइल ट्रैकिंग जहाज है। और आईएनएस राजपूत, वैसे तो अभी इसे विशाखापत्तनम से डीकमीशन कर दिया गया, ये भारत का पहला विध्वंसक जहाज था, डेस्ट्रॉयर था। और INS Viraat, grand old lady भी इसको कहते हैं, इंग्लैंड से हमने इसको लिया था, इसे भी अभी डीकमीशन कर दिया गया, ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। तो बताइए अभी हाल ही में जारी कोटक प्राइवेट बैंकिंग हुरुन सूची के अनुसार वर्ष 2021 में भारत की सबसे धनवान महिला कौन है? तो आंसर होगा रोशनी नाडर। तो कोटक प्राइवेट बैंकिंग और हुरुन के अनुसार भारत की सबसे अमीर महिला कौन है? तो एचसीएल की जो चेयरपर्सन है रोशनी नाडर। दूसरे नंबर पे फाल्गुनी नायर है, नायका कंपनी की ये हेड है। और तीसरे पे है किरण मजूमदार शॉ। तो ये याद रखना आप। चलो मुझे बताओ अभी जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक कौन बनी थी? तो आंसर होगा धृति बनर्जी। और ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? अलका मित्तल बनी थी। और सेबी की पहली महिला अध्यक्ष का नाम है माधवी पुरी बुच। ये भी कुछ इंपॉर्टेंट महिलाएं हैं, अभी न्यूज़ में थी। और मैंने अभी आपको बताया था ना टॉपिक वाइज क्विज, तो उसमें फर्स्ट वुमेन, पहली महिलाओं से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे, चाहे वो अपॉइंटमेंट की हो चाहे अवार्ड से रिलेटेड हो, पहली महिलाओं से संबंधित वो सारे क्वेश्चंस की क्विज भी आपको वहां पे मिल जाएगी। तो एक बार crack exam एप्लीकेशन खोलना, उसमें टॉपिक वाइज वाले सेक्शन में आप जाना, पूरी की पूरी लाइन खुल जाएगी आपके सामने। जो भी टॉपिक आपको पसंद हो वो आप खोल लेना और लगा लेना। हम बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, अभी जुलाई 2022 में किस राज्य में हरेली पर्व मनाया गया? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ में। अच्छा, daily current affairs आप लोग देखते होंगे और जब भी छत्तीसगढ़ या उत्तराखंड की बात होती है, मैं दो फेस्टिवल आपको हमेशा बताता हूँ। एक तो हरेली उत्सव और एक हरेला। हरेली तो मनाते हैं छत्तीसगढ़ में और हरेला उत्सव मनाते हैं उत्तराखंड में, तो ये अंतर आप ध्यान जरूर रखना। अब बात यहाँ पे छत्तीसगढ़ की है तो ये रहा मैप में छत्तीसगढ़, कैपिटल इसके रायपुर है, मुख्यमंत्री है भूपेश बघेल और गवर्नर है अनुसुईया उइके। हमने बात किया था ना कि भारत का तिरपनवा नंबर का टाइगर रिजर्व ये गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व है, छत्तीसगढ़ में ही है ये। और एक पंडवानी नृत्य आप जरूर याद रखना, ये छत्तीसगढ़ का है और इसकी पहली महिला कलाकार का नाम है तीजन बाई। ये पूछा जाता है एग्जाम में कई बार। अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने ही मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की थी और छत्तीसगढ़ ने कौशल्या मातृत्व योजना शुरू की थी, जिसमें दूसरे बेटे के जन्म पे पाँच हजार रुपये दिए जाएंगे। तो बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे क्या पूछा था कि 2025 में महिला वनडे वर्ल्ड कप की मेजबानी कौन करेगा? तो आंसर होगा भारत। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइस प्लीज़ अगर सेशन अच्छा लगे तो एक बार फिर से याद दिला रहा हूँ आपको, लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, क्विज लगा लेना। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।